दोस्तों, अगर आपने अभी अभी अपना BSc कंप्लीट किया है और सोच रहे हैं कि अब आगे क्या करें, खासकर अगर आप एक High salary wali job की तलाश में हैं, तो ये video आपके लिए है। आज के इस video में हम जानेंगे वो टॉप पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज जो आपको शानदार करियर ऑप्शन और बढ़िया सैलरी दिला सकते हैं। तो video को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो बिना किसी देरी के इस video की शुरुआत करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और norz fact की एक और नई video में आपका स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि BSc के बाद pg course करने की ज़रूरत क्यों है। दोस्तों, BSc एक अच्छा फाउंडेशन है, लेकिन जब बात एक अच्छी High paying job लेने की आती है तो उसके लिए आपको काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ सकता है, क्योंकि आज के समय में जॉब मार्केट बहुत कॉम्पिटिटिव हो गया है। High salary वाली ज़्यादातर जॉब्स के लिए स्पेशलाइजेशन ज़रूरी है और यहीं पर पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज आपके काम आते हैं, चाहे वो साइंस हो, टेक्नोलॉजी हो, मैनेजमेंट हो या हेल्थ केयर। पीजी डिग्री आपको लीडरशिप रोल्स और रिसर्च के शानदार मौके दिला सकती हैं। बात करते हैं उन टॉप pg कोर्सेज की जो आप BSc के बाद कर सकते हैं और जिनसे आपको बेहतरीन सैलरी मिल सकती है। तो नंबर एक, एमएससी इन डेटा साइंस और बिग डेटा। दोस्तों, आज के डेटा ड्रिवन युग में एमएससी इन डेटा साइंस सबसे ज़्यादा डिमांड में है और आज के समय में डाटा किसी भी कंपनी के लिए उसकी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ों में से एक है। डाटा से ही इन बड़ी-बड़ी कंपनियों को आपके बारे में पता चलता है कि आपको क्या खाना पसंद है, कहाँ घूमना पसंद है, कौन से कपड़े पहनना पसंद है। ये सारी चीज़ें कंपनियाँ आपके डाटा को एनालिसिस करके पता लगाती हैं और इन डाटा का एनालिसिस करते हैं डेटा साइंटिस्ट। और डेटा साइंटिस्ट की आईटी, फाइनेंस और हेल्थ केयर इंडस्ट्रीज़ में ज़बरदस्त डिमांड है। एक डेटा साइंटिस्ट की एवरेज सैलरी 8 से 20 लाख रुपए पर एनम हो सकती है और एक्सपीरियंस के साथ यह और भी बढ़ सकती है। Number two, MSc in artificial intelligence and machine learning. दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडस्ट्रीज़ में बड़ा बदलाव ला रही है। आज के समय में हम ज़्यादातर चीज़ें एआई की हेल्प से मिनटों में कर सकते हैं, चाहे वो फ़ोटो एडिटिंग हो, चाहे वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग, एआई हर जगह मौजूद है। और एआई या मशीन लर्निंग में पीजी करने से आप इस क्रांति का हिस्सा बन सकते हैं और एक एआई और मशीन लर्निंग एक्सपर्ट बन सकते हैं। वहीं एआई एक्सपर्ट की सैलरी की बात करें तो इनकी सैलरी 10 से 25 लाख रुपए नंबर थ्री, एमबीए यानी कि मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन।
पर एनम होती है।
दोस्तों, एमबीए एक ऐसी डिग्री है जिसके दम पर आप कॉर्पोरेट जगत में अपना नाम बना सकते हैं। इस डिग्री के साथ आप अपना कॉर्पोरेट करियर भी शुरू कर सकते हैं। कॉर्पोरेट करियर में इस डिग्री की हेल्प से आपकी सैलरी काफ़ी बढ़ सकती है। इसी डिग्री की मदद से आप बड़ी बड़ी कंपनियों में टॉप पोजीशंस पर भी पहुँच सकते हैं। अगर सैलरी की बात करें तो टॉप कॉलेज से एमबीए करने वाले प्रोफेशनल्स की शुरुआती सैलरी 12 से 30 लाख रुपए पर एनम हो सकती है। Number four, MSc in biotechnology या बायोइन्फॉर्मेटिक्स। दोस्तों, अगर आपको रिसर्च और डेवलपमेंट का शौक है या फिर आपको इस फील्ड में जाना है तो एमएससी इन बायोटेक्नोलॉजी या बायोइन्फॉर्मेटिक्स कोर्स आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। इस कोर्स की हेल्थ केयर, फार्मास्यूटिकल और एग्रीकल्चर सेक्टर में बड़ी भूमिका है। अगर इस फील्ड में काम करने वाले प्रोफेशनल्स की सैलरी की बात करें तो यह 6 से 15 लाख रुपए पर एनम हो सकती है। और यदि आपको कंपनियों में रिसर्च बेस्ड रोल्स मिलते हैं तो ये और भी बढ़ सकती है। Number five, MSc in clinical research या हेल्थ केयर मैनेजमेंट। दोस्तों, क्लिनिकल रिसर्च और हेल्थ केयर मैनेजमेंट खासकर महामारी के बाद तेज़ी से उभरते हुए क्षेत्र हैं। दोनों क्षेत्रों में बढ़ती जनसंख्या, न्यू मेडिकल टेक्नोलॉजीज और हेल्थ केयर सेवाओं की बढ़ती मांग के कारण रोजगार के अवसर तेज़ी से बढ़ रहे हैं। तो इस फील्ड में काफ़ी अच्छा स्कोप है। इस डिग्री के बाद आप clinical research associate, data analyst या प्रोजेक्ट मैनेजर जैसी भूमिकाओं में अस्पतालों, फार्मास्यूटिकल कंपनियों और रिसर्च संगठनों में काम कर सकते हैं, जिनकी शुरुआती सैलरी 8 से 18 लाख रुपए पर एनम हो सकती है। दोस्तों, अगर कंक्लूजन की बात करें तो आखिर में सबसे अच्छा pg course वही होगा जो आपके इंटरेस्ट के हिसाब से होगा। लेकिन एक बात साफ है कि BSc के बाद पीजी डिग्री में इन्वेस्ट करना आपके करियर को ऊंचाइयों पर ले जा सकता है और आपको High salary wali job दिला सकता है। तो दोस्तों, आप किस pg course को करने की सोच रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आप इन कोर्सेज़ पर डिटेल में वीडियो चाहते हो तो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। तो फिलहाल इस video में इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।